हेलो एवरीवन, आप सभी का Ankushacademy में स्वागत है। I hope आप लोग सब अच्छे होंगे और आपकी जो भी एग्ज़ाम की तैयारी चल रही होगी वो अच्छे से चल रही होगी। अभी फ़िलहाल मेरे चैनल पे JSSC CGL का प्रैक्टिस सेट शुरू किया गया है। ये प्रैक्टिस सेट थोड़ा पुराना है, मगर इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग है। बस आप लोग इस वीडियो को देखिएगा। आज का जो पार्ट है वो तीसरा है, दो हो चुका है, पहला और दूसरा सेट हो चुका है। जो लोग नहीं देखे आप मेरे चैनल पे जाइए और उसको देखिए, और इसका जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। आप वहाँ से जाके बार बार इसको प्रैक्टिस कीजिए और रिवीजन कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जीएस से, इसमें जीएस में फोर्टी क्वेश्चन है उसको जानेंगे। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो करंट पे है, इसलिए इसको स्किप करते हैं, सेकंड क्वेश्चन से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, मान बुकर पुरस्कार किस क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए प्रदान किया जाता है? ये जो मान बुकर पुरस्कार है तो ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number three, अंग्रेजी भाषा की लिपि। तो अंग्रेजी भाषा की लिपि क्या है? रोमन। और हिंदी भाषा की लिपि क्या है? तो देवनागरी। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, देहरादून किस राज्य की राजधानी है? तो किस राज्य? उत्तराखंड। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। यहाँ पे स्टेट का राजधानी पूछ लिया गया है, मगर आने वाले जो एग्जाम है इसमें जैसे सीजीएल, उसमें देश विदेश की राजधानी या मुद्रा पूछा जाएगा। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, भारत का मंगलयान मंगल ग्रह की कक्षा में कब पहुंचा? तो ये कब पहुंचा? 24 सितंबर 2014 को। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? Option C. ये सब क्वेश्चन थोड़ा सा करंट का है, जिसके लिए स्किप करते जाएं। अब क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय आय की गणना के लिए केंद्र सरकार द्वारा नव स्थापित आधार वर्ष क्या है? तो वो क्या है? 2011-12। तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number eleven, सोलह महाजन पदों की सूची उपलब्ध है। तो ये किसमें? अंगुत्तर निकाय में ये सोलह महाजन पदों की सूची उपलब्ध है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मुद्रा राक्षस के लेखक निम्न में से कौन है? तो मुद्रा राक्षस के जो लेखक हैं वे वो कौन है? विशाखा दत्त। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्रथम बौद्ध संगीति महासभा कहाँ हुई थी? प्रथम बौद्ध संगीति जो हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? राजगीर में हुई थी। और ये कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। और कितनी बौद्ध संगीति हुई थी? तो चार बौद्ध संगीति हुई थी। इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। और किसके शासनकाल में हुआ था? तो आजात शत्रु के शासनकाल में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में प्रथम बौद्ध संगीति हुआ था। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो वो कौन था? मोहम्मद शाह। तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number fifteen, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? तो किस वायसराय ने किया था? लॉर्ड कर्जन के शासन के समय बंगाल विभाजन हुआ था। तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number number sixteen, home rule आंदोलन किसने प्रारंभ किया? तो किसने प्रारंभ किया? एनी बेसेंट ने। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number seventeen, कौन मूल अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है? तो शोषण विरुद्ध के अधिकार आता है, समानता का अधिकार आता है, स्वतंत्रता का अधिकार आता है, ये जो संपत्ति का अधिकार है वो नहीं आता है। तो इसमें पूछा गया कौन नहीं आता है? तो संपत्ति का अधिकार। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number eighteen, उन्नीस सौ छियालीस में निर्मित अंतरिम सरकार के कार्यपालक परिषद के उपसभापति थे, तो वो कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number nineteen, Bharat की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया? तो कब स्वीकार किया था? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number twenty, निम्न में से किस एक की सिफारिशों के आधार पर संघ एवं राज्यों के बीच वित्त वितरण होता है? तो किसकी सिफारिशों के आधार पे? तो वित्त आयोग। तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number twenty one, संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह बाह्य आक्रमण तथा आंतरिक गड़बड़ी से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे, ऐसा प्रावधान भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किसमें है? तो ये जो है वो किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो अनुच्छेद तीन सौ पचपन। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number twenty two, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय अर्थव्यवस्था का नहीं है? तो वो कौन सा नहीं है? ऑप्शन डी जो है प्राकृतिक संसाधनों की कमी, ये भारतीय अर्थव्यवस्था का लक्षण नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन D. Question number twenty three, मानवीय गरीबी सूचकांक किस वर्ष विकसित किया गया? तो ये किस वर्ष? उन्नीस सौ सत्तावन में इसको विकसित किया गया। तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number twenty four, Bharat में निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन एक क्षेत्र बचत में सर्वाधिक योगदान करता है? ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो घरेलू क्षेत्र में सबसे ज्यादा बचत होता है, तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number twenty five, Bharat में बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल, तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो का, कार्यकाल था वो 2012 से 2017 के बीच। तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number twenty six, पिछड़े देशों के लिए रोलिंग प्लान का सुझाव किसके द्वारा दिया गया? तो किसके द्वारा दिया गया था? जी मिर्डल द्वारा। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number twenty seven, आर्थिक नियोजन एक विषय है, तो आर्थिक नियोजन जो विषय है वो किसका है? समवर्ती सूची का। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number twenty eight, Bharat का सबसे अधिक बाढ़ग्रस्त राज्य, तो वो कौन सा है? बिहार। तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number twenty nine, पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर है, तो वो किससे है? सर्वाहारी को। तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number thirty, अंतरिक्ष यान मैगेलन किस ग्रह पर भेजा गया था? तो किस ग्रह पे ये भेजा गया था? मंगल पे। तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number thirty one, विश्व का बृहत्तम डेल्टा निर्मित होता है, तो वो किसका होता है? गंगा ब्रह्मपुत्र द्वारा, जिसको हम लोग सुंदरवन डेल्टा कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number thirty two, यदि भारतीय मानक समय अमयोत्तर पर मध्य है तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थानीय मान क्या होगा? कितना होगा? चौदह पॉइंट थ्री जीरो, मतलब कितना? तो चौदह हो गया दो अढ़ाई बजे का टाइम। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number thirty three, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय बागानों के लिए उपयुक्त है? तो ऑप्शन के अनुसार कौन सा होगा? अम्ली। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number thirty four, जनसंख्या में सर्वाधिक घनत्व वाला राज्य, तो वो कौन सा है? ऑप्शन के अनुसार पश्चिम बंगाल। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number thirty five, निम्न में से एक पूरा स्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के संस्कृति का अवशेष प्राप्त हुआ है, तो वो कौन सा है? मेहरगढ़। तो इसका जो आंसर होगा option B.
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, फ्रांसीसी क्रांति कब प्रारंभ हुई? तो ये क्रांति कब हुई थी? सत्रह सौ नेवासी में। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number thirty seven, Rajendra Prasad कहाँ के रहने वाले थे? तो ये बिहार के रहने वाले थे। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number thirty eight, Bharat में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक, तो सबसे ज़्यादा जो दाल होता है वो मध्य प्रदेश में। तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number thirty nine, Jayaprakash Narayan इस पार्टी से जुड़े थे। तो कौन से पार्टी से जयप्रकाश नारायण जुड़े थे? Socialist party. तो इसका जो आंसर होगा option C. Next question number forty, Gandhi ji का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा था? तो किससे जुड़ा था? तीन कठिया से। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। अब हम लोग फिर साइंस का क्वेश्चन को जानेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, पहाड़ी पर चढ़ने वाला व्यक्ति आगे क्यों झुकता है? हम जब भी पहाड़ पे चढ़ते हैं तो उसका ऊंचाई होता है तो हम लोग झुक के चढ़ते हैं। तो झुक के क्यों चढ़ते हैं? स्थिरता बढ़ाने के लिए। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number forty two, Newton के गति के नियम लागू होते हैं जब पदार्थ की प्रकृति होती है। तो पदार्थ की प्रकृति क्या होती है? कण प्रकृति की। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number forty three, बरसात की बूंदों के गोलाकार होने का कारण। तो जो बरसात की बूंदें होती है वो गोलाकार होने का कारण क्या है? तो क्या होता है? पृष्ठ तनाव। और ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number forty four, निम्नलिखित में से किससे ध्वनि नहीं गुजर सकती? तो ऑप्शन के अनुसार किससे ध्वनि नहीं गुजर सकती? निर्वात से। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number forty five, पानी में हवा का बुलबुला वैसे ही काम करेगा जैसे करता है। तो कैसे करेगा? अवतल लेंस की भांति। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number forty six, प्रकाश की गति की तुलना में रेडियो तरंग की गति तो क्या होती है? एक समान होती है। तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number forty seven, निकट दृष्टि को ठीक करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए किस लेंस का? तो अवतल अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number forty eight, निम्नलिखित में से कौन सा अर्धचालक है? तो कौन सा है? जर्मेनियम। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number forty nine, Bharat में नगर पालिका जल का उपचार साधारणतः किससे किया जाता है? तो किससे किया जाता है? क्लोरीन मिला के। तो इसका जो आंसर होगा option D. Question number fifty, alcohol जल मिश्रण से जल को अलग किया जा सकता है तो वाष्पन द्वारा अलग किया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा option B.
Question number fifty one, हैलोजनों में सबसे अभिक्रियाशील है। तो हैलोजनों में कौन सा होता है सबसे? फ्लोरीन। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number fifty two, paraffin किसका उप उत्पाद है? तो किसका है? पेट्रोलियम परिशोधन का। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number fifty three, निम्नलिखित में से कौन शक्ति तथा खाद दोनों दे सकता है? तो वो कौन दे सकता है? बायोगैस संयंत्र। ऑप्शन के अनुसार यही होगा, बायोगैस संयंत्र। तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number fifty four, हमें थकान क्यों महसूस होती है? तो थकान क्यों महसूस होती है? तो पेशियों में लैक्टिक एसिड जमा होने के कारण हमें थकान महसूस होती है। तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number fifty five, हैजा निम्नलिखित में से किसके कारण फैलता है? तो किसके कारण? संदूषित जल को पीने से हैजा फैलता है। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number fifty six, उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। तो कौन से मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है? ऑप्शन के अनुसार क्या होगा? Vitamin C. तो इसका जो आंसर होगा option B. Question number fifty seven, मानव त्वचा बिना छाले पड़े अधिकतम कितना तापमान सह सकती है? तो कितना? फोर्टी डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो आंसर होगा option A. Question number fifty eight, फलीदार पौधों में किस प्रकार की जड़ें पाई जाती है? तो किस प्रकार की? गांठदार जड़ें पाई जाती है। तो इसका जो आंसर होगा option C. Question number fifty nine, आलू भूमिगत अपरिवर्तित तना होता है जिससे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो कंद। ये जो आलू है वो तना होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, भारत में सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? तो सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? सोनपुर में, हरिहर क्षेत्र में है। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए।
अब क्वेश्चन जानेंगे कंप्यूटर से। क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई सीपीयू के काम है। ये जो सीपीयू होता है, सीपीयू को क्या कहा जाता है? तो कम, कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है। तो इसका काम क्या है? तो ऑप्शन में अंक की, अंक गणितीय परिकलन ये नहीं है, दो राशियों के मानों की तुलना ये भी नहीं है, कृत्रिम स्मृति में वांछित डेटा की खोज करना ये भी नहीं है। ये जो सीपीयू का काम है वो प्रोसेसिंग करना। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में एक कंपोनेंट के रूप में निम्न में से कौन सा होता है? तो कौन सा होता है? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ALU होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं ALU। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है वो कौन सा होता है? प्रोसेसर। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, ऐसे कंप्यूटर जो पोर्टेबल होते हैं और यात्रा करने वाले प्रयोक्ताओं के लिए सुविधाजनक होते हैं, तो वो कौन सा होता है? लैपटॉप। लैपटॉप होता है कि आप कहीं भी इसको अच्छे से कैरी कर सकते हैं। इसका आंसर जो होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर में मुख्य घटक है, तो उसमें क्या था तृतीय पीढ़ी में? इंटीग्रेटेड सर्किट। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये जो डिजिटल कंप्यूटर है वो गणना सिद्धांत पे कार्य करता है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? तो इसमें कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है वो आपको बताना है। ये जो मॉनिटर है वो इनपुट डिवाइस नहीं है, तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में माउस के नीचे रखी स्लेट के आकार की वस्तु को क्या कहते हैं? ये जो माउस होता है, माउस को रखने के लिए एक स्लेट जैसा आकार होता है, तो उसको क्या कहते हैं? तो माउस पैड कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है तो हार्ड कॉपी क्या है? तो हार्ड कॉपी क्या होता है? प्रिंटेड आउटपुट। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, आपके कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा मेमोरी दर्शाता है? तो कौन सा मेमोरी है? तो रैम। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, किसी स्टोरेज मीडियम में स्टोर की जा सकने वाली डाटा की अधिकतम मात्रा को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? स्टोरेज क्षमता। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सा भाग कंप्यूटर की मदरबोर्ड से संबंध रखता है? तो कौन सा रखता है? अगर ऑप्शन के अनुसार देखा जाए तो माइक्रो प्रोसेसर। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, कंप्यूटर भाषा कोबोल किसके लिए उपयोगी है? ये किसके लिए? तो जो व्यावसायिक कार्य है उसके लिए ये उपयोगी है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, कितना बाइट मिलाकर एक किलो बाइट होता है? तो दस सौ चौबीस के बी को मिलाकर एक किलो बाइट होता है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, ज्ञात सॉफ्टवेयर बग के लिए रिपेयर जो सामान्यतः इंटरनेट पर बिना चार्ज उपलब्ध होता है उसे डैश कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? पेच कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, पर्सनल कंप्यूटर डैश बनाने के लिए साथ कनेक्ट किए जा सकते हैं। तो किसको साथ में कनेक्ट किया जाता है? तो नेटवर्क को। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट है, इंटरनेट बैंकिंग का क्या अर्थ है? तो इसका क्या अर्थ है? नेट पर बैंकों की बैठक, नेट प्रैक्टिस, इंटरनेट के जरिए बैंकिंग। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। क्या होगा? Option C. Next question है, किसी कमांड के प्रयोग से प्रोग्राम से किसी भाग को हटाया जा सकता है। तो किसको हटाया जा सकता है? तो किसको, किससे हटाया जाता है? तो डिलीट। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू डब्ल्यू के आविष्कारक तथा प्रवर्तक कौन थे? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और इस क्वेश्चन का जवाब शायद सब कोई जानते ही होंगे, टिम बर्नर्स ली। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंडोज एक्सप्लोरर में फोल्डर की सामग्री देखने के लिए क्या करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए? इस पर क्लिक करना चाहिए। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। अब हम लोग फिर जानेंगे झारखंड का फोर्टी क्वेश्चन। क्वेश्चन है, जैन का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो जैन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मनोवेगों एवं इंद्रियों को वश में करना। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, झारखंड के किस स्थल से बुद्ध की भूमि स्पर्श मुद्रा में एक मूर्ति प्राप्त हुई है? तो ये कहाँ पे हुई है? पलामू किला, पलामू में। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, मुगल काल में छोटा नागपुर का नाम क्या था? तो मुगल काल में छोटा नागपुर का नाम क्या था? कोकरा। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, सत्रह सौ सड़सठ में कैप्टन फर्ग्यूसन को किस राजा को पराजित करने का भार सौंपा गया था? तो किसको पराजित करने का भार सौंपा गया था? तो ढाल को। तो इसका जो आंसर होगा ढाल के राजा को। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर टेंसी कानून किस वर्ष बनाई गई? तो ये कानून कब बनाए गए? 1908 में। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान किस जनजाति नेता ने उन्नीस सौ उनतीस में किसान सभा का गठन किया? तो किसान सभा का जो गठन किया वो किसने किए? ठेवले उरांव ने। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, सिनोजाइक क्रम में छोटा नागपुर पठार का कितनी अवस्थाओं में उत्थान हुआ है? तो कितनी अवस्थाओं में? तीन अवस्थाओं में। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, बोकारो जिले का निर्माण किस जिले को विभाजित कर किया गया है? तो किस जिले को? ऑप्शन के अनुसार तो गिरिडीह जिले को विभाजित कर बोकारो जिले का निर्माण किया गया है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट है, झारखंड की कुल जनसंख्या में पुरुष जन, जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? तो कितना है? 51.32। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, अनुसूचित जाति में लिंगानुपात क्या है? तो अनुसूचित जाति में लिंगानुपात क्या है? हजार पे नौ सौ पचास अनुपात। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, झारखंड में कितने बड़े नगर हैं? तो झारखंड में कितने बड़े नगर हैं? तो चार। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, श्रीनिवास पा-, पानुरी किस भाषा के रचनाकार थे? तो ये किस भाषा के थे? तो खोरठा भाषा के। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, होड़ संवाद किस भाषा का पत्र है? ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो किस भाषा का है? मुंडारी। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो ये कौन करता है? राज्यपाल। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, झारखंड का दक्षिण पूर्व छोर बंगाल की खाड़ी से कितना किलोमीटर की दूरी पर है? तो झारखंड का जो दक्षिण पूर्वी छोर है वो बंगाल की खाड़ी से कितना दूरी पे है? नब्बे किलोमीटर। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, राज्य में कितने लाख क्यूबिक मीटर जल भूमिगत जल के रूप में है? तो कितने? उनचास हजार नौ सौ चौबीस क्यूबिक। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, किस नदी बेसिन का जल सर्वाधिक प्रदूषित है? तो किसका है? दामोदर नदी। और दामोदर नदी को देव नदी के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, झारखंड की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है? तो झारखंड की जो कुल जनसंख्या है उसमें कितने प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है? तो छिहत्तर प्रतिशत। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, झारखंड के कुल कृषिगत भूमि के कितने प्रतिशत में भदई फसल की जाती है? तो कितने प्रतिशत पे? 20.26% पे। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, गज अभ्यारण्य केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पे स्थित है? सिंहभूम में। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, झारखंड के किस जिले में सबसे बड़ा खुला वन क्षेत्र है? तो वो कौन सा है? गुमला। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, इसको गुफा कहाँ पे है? तो ये कहाँ पे है? हजारीबाग में। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट है, राज्य में कितने मेडिकल कॉलेज हैं? तो राज्य में कितने मेडिकल कॉलेज हैं? तो छः मेडिकल कॉलेज हैं जो जो कि ऑप्शन में नहीं है। तो इसका आंसर क्या होगा? सिक्स। नेक्स्ट है, अभ्रक किस वर्ग का खनिज है? अभ्रक जो है वो किस प्रकार का खनिज है? तो अधात्विक। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, झारखंड के खनिजों से होने वाली कुल आय का कितना प्रतिशत कोयले से प्राप्त होता है? तो कितना प्रतिशत? पचहत्तर प्रतिशत। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, झारखंड में कितने ताप विद्युत परियोजनाएं चलाई जा रहे हैं? तो कितने चलाई जा रहे हैं? छः। ये उस टाइम का है, तो इसमें क्वेश्चन का आंसर अच्छे से देखना होगा, तो इस क्वेश्चन को स्किप करते हैं। नेक्स्ट है, तसर उत्पादन में झारखंड का स्थान, तो कितना है? पहला स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का पहला राज्यपाल कौन है? तो ये प्रभात कुमार राज्यपाल थे, जो झारखंड के पहले राज्यपाल थे। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के पहला स्वाधीनता संग्राम के समय रामगढ़ बटालियन का मुख्यालय कहाँ था? तो कहाँ पे था? रांची में था। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन, झारखंड की औद्योगिक राजधानी। तो झारखंड की जो औद्योगिक राजधानी है वो जमशेदपुर है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए। आज का जो प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट है वो तीसरा है, और इसमें भी अगर देखा जाए तो सारे क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है, सिर्फ करंट को छोड़ के। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि इस बार जो है इसका एग्जाम हर हाल में लिया जाएगा। अब जो आप लोग सोचेंगे कि इसका डेट बढ़ जाएगा तो वैसा नहीं है, इसका एग्जाम का डेट भी निकल गया है, पंद्रह अक्टूबर, चौदह पंद्रह अक्टूबर को इसका एग्जाम लिया जाएगा। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जिनकी तैयारी कंप्लीट हो चुकी है वो ज़्यादा प्रैक्टिस सेट पे फोकस कीजिए, और अगर जो भी बुक है आपके पास उसका प्रैक्टिस बनाइए और बार बार उसी को रिवीजन कीजिए, और जो जो भी सब्जेक्ट में आपका थोड़ा सा कमज़ोर है तो उसको मजबूत कीजिए। और इसी तरह मैं प्रैक्टिस सेट लाती रहूँगी। और मेरे चैनल पे जो भी नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.